आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। आपके लिए लेके आए हैं इंफ्रास्ट्रक्चर का एक Penny Stock. करंट Price एक रुपए के आसपास है और इसका टारगेट है पचास रुपए का। आने वाले समय में गवर्नमेंट फाइव जी की जो हेल्प करेगी उसकी वजह से इस company को सबसे ज्यादा फायदा होगा। और सुनने में आ रहा है कि रिलायंस के मुकेश अंबानी जी इस company में हिस्सेदारी की बात कर रहे हैं। यहां हम बात कर रहे हैं GTL Infra की। देखिए, हिंदुस्तान में टू जी की बात करें, चाहे थ्री जी की बात करें, चाहे फोर जी और आने वाले समय में फाइव जी की, अगर कोई एक company है जो एक सिरे से सारी कंपनियों को जोड़े हुए है वो है GTL इंफ्रास्ट्रक्चर। फाइव जी में आगे धूम मचाने वाली है, स्पीड बहुत तेजी से बढ़ रही है और गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा अनाउंसमेंट भी किया है। यहां पर तेरह बड़े स्टेट्स की सिटीज में इन्होंने अनाउंस कर दिया। अपनी दिल्ली में तो आ ही गया है, फाइव जी की बात चल रही है, टेस्टिंग हो रही है वहां पर। हैदराबाद, चंडीगढ़, लखनऊ, अहमदाबाद, गांधीनगर, जामनगर, पूना, चेन्नई और कोलकाता, यहां पर दिल्ली, गुड़गांव और मुंबई में भी ये शुरू हो जाएंगे। तो अब इससे जो मेजर सिटीज हैं वहां पर फाइव जी आने का मतलब ये आगे चलकर बहुत बढ़िया रेवेन्यू ग्रोथ भी बनेगा इनको, क्योंकि अब लोगों को आपको ब्रॉडबैंड सर्विस पर डिपेंडेंट नहीं होना पड़ेगा जब फाइव जी आ जाएगी। देखिए, इनका विजन है मुकेश अंबानी जी का कि इंडिया में जब कोई बिजनेस में हाथ लगाए तो उसमें काफी अच्छी मोनोपोली होनी चाहिए और कस्टमर सर्विस बहुत अव्वल दर्जे की होनी चाहिए और सस्ते दाम में मिलना चाहिए। इसी वजह से Reliance is ready to invest in GTL infrastructure technology investment. और यहां पर जो फाइव जी की टेक्नोलॉजी की टेस्टिंग चल रही है इंफ्रास्ट्रक्चर हार्डवेयर में, उसमें जो इक्विपमेंट प्रोक्योर किए जा रहे हैं उसमें कुछ हिस्सेदारी रिलायंस अब की बात चल रही है यहां पर। तो ये बहुत अच्छी रहेगी अगर इस तरह से आता है। देखिए, future belongs to the leader who have a digital resolution in their vision. और मुकेश अंबानी जी ऐसे ही एक लीडर है जो एजिलिटी और साथ-साथ में इनोवेशन पर बहुत बढ़िया तरह से काम करते हैं। ट्रेडिंग सर्कल के अकॉर्डिंगली ये खबर बहुत जल्दी पब्लिश होने वाली है। और देखिए, अगर आप GTL इंफ्रास्ट्रक्चर का रेवेन्यू देखें तो करीब करीब चौदह बिलियन पर ईयर का रेवेन्यू है इनका, और आगे कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशन भी पॉजिटिव और तेजी से बढ़ेगा। बट पहले शुरुआत में कैश फ्लो में काफी चैलेंजेस थे, उसका रीजन था इनका बहुत बड़ा डेप्ट होना। अब डेप्ट होना तो लाजमी है। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें उन्नीस सौ नब्बे में जब हमारा लिबरलाइजेशन शुरू हुआ था, तब से ये प्राइवेट सेक्टर वाले लोग इसमें आने लगे थे और यहां पर रैपिड एक्सपेंशन हो रहा था आपका सारी की सारी infrastructure related activity including telecom sector. अब इसको एक्सपेंशन के लिए डेप्ट चाहिए, डेप्ट बढ़ता चला गया, बट उसके बाद में हुआ क्या, अभी तो पिक्चर सही चल रही थी, पर उसके बाद में जब यहां पर काफी सारी कंपनियां बंद होने लगी। 2010 में आपको पता ही होगा, बहुत सारी कंपनियों ने अपना टेलीकॉम लाइसेंस सरेंडर कर दिया, 122 लाइसेंस कैंसिल कर दिए गए टोटल मिलाकर, जो कि अब कस्टमर के पास लाइसेंस ही नहीं है तो वो यहां पर GTL इंफ्रास्ट्रक्चर को पेमेंट नहीं करेगा, जिसकी वजह से इनको बहुत बड़ी चैलेंजेस होने लगे। और यहां पर इनका कॉर्प डेप्ट रिस्ट्रक्चर जब तक 2011 में नहीं हुआ तब तक इनको बहुत बड़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा। और फिर 2017 से इन्होंने करीब करीब रिड्यूस कर कर 4500 करोड़ का डेप्ट रह गया अब इनके पास में। डेप्ट को अगर सही तरह से नहीं करेंगे तो ये एक अलादीन के चिराग की तरह से है, अगर एक बार चिराग से बाहर आ गया अलादीन तो फिर ये आपके अंदर नहीं घुसेगा। तो इसलिए डेप्ट रिस्ट्रक्चर का 2022 में जो इन्होंने दोबारा से काम शुरू किया है उसमें बताया है कि इन्होंने इंटीमेट किया है एक्सचेंज को, Edelweiss asset reconstruction company EARC ने जो यहाँ पर डेप्ट सस्टेनेबल लेवल की बात की है, तो वो ये इनको एक पॉजिटिव न्यूज की तरह से लेके जाएगा। फंडामेंटल व्यू देखिए, 2300 करोड़ की कंपनी है और करीब करीब 5 crore volume average daily trade होते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिए, काफी तगड़ा वॉल्यूम के साथ ट्रेडिंग होता है इसमें। मैक्रो लेवल पर पॉजिटिव कोविड का इंपैक्ट रहेगा आगे चलकर इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज के स्पेसिफिकली, जो कि 5G में रिलेटेड है। गुड अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म निवेशकों के लिए, क्योंकि अगर इस तरह की कोई दिक्कत आती है तो फिर 5G की डिमांड और ज्यादा बढ़ेगी। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो यहां पर DII के पास 59% होल्डिंग है because of the डेप्ट सिचुएशन, जो कि एक रेड फ्लैग है। प्रमोटर की होल्डिंग बहुत कम है, 3%, वो भी 100% उन्होंने प्लेज की हुई है। चैनल का फाइव एफ रूल आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने का काम आएगा। रिवेन्यू देखिए 2020-21 में थोड़ा सबड्यूड था, 1400 करोड़ के आसपास का रिवेन्यू था। प्रॉफिटेबिलिटी उसी हिसाब से नेगेटिव में है यहाँ पर। तो एक स्टडी की गई है जिसके अकॉर्डिंगली आने वाले 5 सालों में ये इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज्यादा डिमांड बढ़ेगी और इसमें इन्होंने इंडस टावर साथ साथ में GTL Infra को भी इंक्लूड किया है। टावर स्ट्रक्चर, मास्ट स्ट्रक्चर और सारी की सारी रेडियो कम्युनिकेशन के साथ में 5G की जो डिमांड है आगे इसको 12% के सीएजीआर के रेट से बढ़ाएगी, जिसकी वजह से ये काफी तेजी से ऊपर बढ़ेगा। अगर आपको कॉन्टैक्ट करना है तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और हमारे हिसाब से जैसा हमने आपको बताया, इसकी डेप्ट की रिस्ट्रक्चर के बाद में काफी तगड़े टारगेट रहेंगे। दोस्तों क्या लेवल होंगे इसको खरीदने के, आइए जरा चलकर देखते हैं। अभी एक रुपए पिचानवे पैसे के आसपास ये भाव चल रहा है, कई दिनों से 1.5 रुपए के आसपास काफी अच्छा सपोर्ट लिया है इसने। और आज देखिए यहां पर करीब करीब 2.6% के आसपास ऊपर चढ़ा हुआ है ये स्टॉक। हमने पेड मेंबरशिप शुरू की है स्पेसिफिक लेवल्स बाइंग के लिए और सेलिंग के लिए और साथ में प्रॉफिट बुकिंग के लिए। यहां पर हम टारगेट्स बताते हैं, आप चाहे तो हमें ज्वाइन कर सकते हैं 59 रुपीज के चार्जेस पर मंथली। GTL Infra का वीकली चार्ट पर देखें तो 4 रुपए का एक रीसेंट हाई भी बना हुआ है यहाँ पर, तो ध्यान रखिएगा ये जब आपको अपना प्रॉफिट बुक लेवल करना है। प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। और देख दोस्तों, छोटे और इन्फॉर्मेटिव भी बनाते हैं, चाहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।